नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोलिश शो में तो दोस्तों रूस एक ऐसा देश जो पिछले 60-70 सालों से भारत का सबसे बड़ा हतियार सप्लायर बना हुआ था जिसके हतियारों को हमने खुब इस्तमाल किया और रूस ने मोटी कमाई भी करी भारत को हतियार हाला कि ये बात सई है कि हमने रूसी हतियारों का इस्तमाल करते हुए बहुत सारी जंगे भी जीती लेकिन इसका नुकसान ये हुआ कि हम रूसी हतियारों पर इतना निर्वर हो गए कि 60 सालों तक तो हमने इस बारे में सोचा भी नहीं कि क्यों न हम सारे हतियार खुद ही ब दिखेगा कि भारत ने कितना लंबा रास्ता आज तै कर लिया है हम कहां से कहां पहुँच गए हैं लेकिन खबर है क्या तो दोस्तों खबर निकल कर सामने ये आई है कि ब्रमोस मिसाइल जिसे दुनिया की सबसे तेज सूपर सोनिक क्रूज मिसाइलों में से एक माना जाता है और इसे भारत का ब्रमास्त्र भी कहते हैं क्यूकि बहुत ही जाधा लिफल ये मिसाईल है और यही कारण है कि इसे खरीदने के लिए भारत के दर्वाजे पर कई देशों की लाइन लगी है और कई देशों को हमने इसे बेच दिया है जैसे कि फिलिपीन्स को इसकी डिलिवरी शुरू भी कर दी गई है वियतनाम को अब बेचने जा रहे हैं इंडोनेशा के साथ बातचीत हो रही है इसके अलावा भी कई सारे साउथ इस्ट एशाई देश हैं कई मिडल इस्ट देश हैं और कई साउथ अमेरिकन देश हैं जो इसे खरीदने के लिए लंबी कतार में लगे हुए हैं लेकिन इस लिश्ट में अब एक ऐसा नाम जुडने जा रहा है जिसे सुनकर आपको बहुत हैरानी होगी और ये नाम किसी और ने नहीं बलकि ब्रमोस मिसाइल बनाने वाली जो कमपनी है ब्रमोस एरोस्पेस उसके जो सीयों हैं उन्होंने खुच जोड़ा है और इस देश का नाम है रूस जी हाँ रूस भारत से ब्रमोस मिसाइल करी सकता है इस बात के बहुत ही ज़्यादा चांसिस हैं क्योंकि बताय जा रहा है कि रूसी एर फोर्स को एक एर लौँच क्रूज मिसाइल की सकत ज़रुत है और बता जा रहा है कि रूसी वायू सेना ब्रमोस मिसाइल का जो एर लौँच वेरियंट है यानि कि वो ब्रमोस जिसे लड़ा को विमान से लौँच किया जाता है उसे बहुत ही सिरियसली कंसिडर कर रही है और आपको बता दू कि ये खबर बहुत ही ज़ादा पुखता है क्योंकि आप स्क्रीम पर देख सकते हैं जो ब्रमोस एरो स्पेस है जो कंपनी ब्रमोस मिसाइले बनाती है उसके जो सीओ हैं उन्होंने दवीक को दिया इंटर्वी में बताया है कि ब्रमोस मिसाइल को लेकर हम दुनिया के अलग अलग डिफेंस मार्किट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं और रूस उनमें से एक है जहां पर हम ब्रमोस मिसाइल एक्सपोर्ट कर सकते हैं अलग अगर आप इस पूरे मामले पर मेरा ओपिनियन जानना चाहते हैं तो देखिए मेरा मानना ये है कि इस बात के बहुत ही स्ट्रोंग चांस है कि रूस ब्रमोस मिसाइल खरीद सकता है क्योंकि अगर आप रूसी वायू सेना का बेड़ा देखो और इसमें मिसाइलों का स्पेशलिया आप बेड़े पर नजर डालो तो वहाँ पर आपको एक ब्रमोस लेवल की क्रूज मिसाइल की सकत कमी दिखती है ऐसे में जो ब्रमोस का A.L.C.M. वेरियंट है वो रूसी वायू सेना की बहुत सारी जरूरतों को पूरा कर सकता है लेकिन मेरा मानना ये भी है कि रूस को ब्रमोस मिसाइल चाहिए और वो लेना भी चाहते हैं ये बात सही है लेकिन इस बात के कम चांस है कि रूस यूकरेन युद के दोरान भारत ये क्रूज मिसाइल एक्सपोर्ट करेगा रूस को इसका करण ये है कि कलको इन ब्रमोस मिसाइलों को रूस ने इस्तमाल कर लिया यूक्रेन के खिलाफ इसकी हैडलाइन दुनिया भर में बनेगी कि भारत दोरा दी गई मिसाइलों से रूस ने भारी तबाही मचाई यूक्रेन में और इतने सिविलियन मारे गए या फिर इतने बच्चों की जान चली गई तो ऐसे में जो इंटरनेशनल कम्यूनिटी है वो फिर भारत का गला पकड़ेगी और भारत इस सिचुएशन में नहीं फसना चाहेगा इसलिए मेरा मानना ये है कि कम से कम इस काम में डेड़ से लेकर दो साल लगेंगे जब तक रूस यूक्रेन यो दो पूरी तरीके से खतम नहीं हो जाता अलाकि पूरे मामरे पर आप कैसो उचते हैं कमेंट करके बताईएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही थैंक यू वेरो मच पूराचिंग वीडियो